बही आपने जो विकसित भारत विकसित नवादा का संकल्प लिया है उसमें किन्य मुख बिंदों पर प्रमकृप से काम करना चाहे हैं देखे नवादा और शेक्पुरा आकांशी जिला है आकांशी जिला वो होता है जो भारत सरकार के जो पैमाने तहें उन सभी में कई चीज़ उसका समाजिक है आर्थिक है सेक्षिनिक है हर पर तो एक चीज़ तो तै हो गया कि विभिन पहलूं पे ये दोनों जिला पिछड़ा है दोनों जिला इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि एक विदान सभा इस लोग सभा के अंतरगत शेक्पुरा का भी आता है बर्व आर्थिक रिष्टिकोन से देश का चौथा राज बना दिया था उसके जनमस्थली का यह हाल है कि अभी आकांशी में आज भी चल रहा है बहुत प्रयास हुआ है दस सालम नों उसको भानने का लेकिन खाई इतनी लंबी भरी भी थी इतने साल की थोड़ा वक्त लग रहा है तो पहला चीज है कि अगर हम लोग इस दोनों जिला को आकांशी से निकाल लिए तो यह खुद एक बहुत बड़ा उपलब्दी होगा हर छेत में काम करने की जरूरत है कई शिच्छा के कई पहल हैं जो कि यहां पर जरूरत है मेडिकल कॉलेज वगरा कि यहां पर आवशकत कई फंडिंग होता है है यहां जिला में कमणिकल कोलेज को नवादा वंचित है कि इंद्रिय विद्डाले जों जो फिर पारीथ है उसमें जो है थोड़ी जमीन सी सम्बंदीत विशे हैं तो कई विशे हैं इसको लेके हम एक विकषित नवादा संकल पत्र संभ़तं सूलह क को और वो आप लोग को फिर बिस्त्रित रूप से बताएंगे यह देखिए उनीस तारीक को जो चुना होने जा रहा है मद्दान होने वाला है यह तो पहलू के लिए महत्रपून चुना हो हमारा देश एक ऐसे मोड पे खड़ा है कि उसको भी एक नई उच्छाल लेना है और जो लेगा और उस उच्छाल के बाद जब मजबूती आएगे तो एक हज़ार साल के लिए भारत सुरक्षित होगा उस रास्ता पे हम चले वहें तो देश सम्रिद और सुरक्षित और मजबूत रहे इसके लिए कोई गलती नहीं करना है कैसे राष्ट्र प्रथम है तभी हम लोग सब तो प्रभानमंत्री मोदी का नित्यत्व बरकरा रहे ताकि देश प्रगती करता रहे और सुरक्षित रहे बजबूत रहे जो आद दुनिया मान रही है दूसरा की नवादा का एक नया सकरात्म का ध्यायक हमनों को आरम करना है एक नए नवादा का निर्मान करना ह और विक्सित भारत के अंतरगत विक्सित नवादा को समाहित करना है बहुत अद्भूत है बहुत ही अद्भूत है सभी वर पिछड़ा दलेत महिला नौजवान एक स्वर्वें जो है ये लोग एक मन बनाएवे हैं और एतिहासिक परिणाम प्रहानमती मोदी